आज इन्टरनेशनल एरपोर्ट के टर्मीनल थरी पे अराइवल पे हमने वादा किया था एक वादा नहीं हमारा एक विजन था क्योंकि बहुत पंजाबी जो है वो एन आ रही है वो हर रोज बेनकूवर जाते हैं ट्रोंटो जाते हैं लंडन जाते हैं मेलबन जाते हैं सिट्नी जाते हैं कई बार ऐसी दिक्कतों को सामना करना पड़ जाता हैं बुजूर्ग हैं अकेले हैं फलाइड मिस्ट हो गई पता नहीं कहां जाना है पता नहीं कब जाना है पता नहीं कौन सा होटल दिया है जा समान नहीं आया पता नहीं कहां लिखवाना है समान बहुत सी दिक्कते थी कि मेरा खुद का भी ऐसा एक्स्पीरेंस रहा है जब मैं आज आटा जाता रहता था एरपोर्ट पे तो हमको भी लिखवाना पड़ता था समान नहीं आए जी प्रिटिश एर्वाइस का समान नहीं आए जी केलम का समान नहीं लुफ्तांसा का मैं किसी एरलाइन को कुई आपती नहीं जता रहा हूं कई बर हो जाता है ओदे वास्तियाद जैसी टर्मिनल 3 ते पंजाब हेल्प सेंटर पंजाब सहता के इंदर खोला है कि सी भी बंदे को अगर डिपार्चर पे दिक्कत है तो आजाए टर्मिनल 3 के अराइवल पे आजाए अंदर ही है एक हल्प सेंटर है दो अफसरों की ड्यूटी लगाई है केंप्यूटर लगे हुई है दो इनोवा गाडियां हमने इस पैशली यहां पर रखी हुई है क्या पता किसी का समान ना आए क्या पता किसी करा रात बितानी पड़े हाव होटल नहीं मिल रहा है वह सब्सक्राइब को यह असी दिक्कत है तो पंजाब भवन में हम स्पेशल रेंजमन्ट करके उनका के पंजाब भवन में रहने का इंतिशाम कर सकते हैं आगले दिन उनको उनकी जो फ्लाइट आगे वाली उसमें हम उसका प्रवंद करवा सकते हैं तो पंजाब पहला याम किया है शुरूती एक नंबर बता दो हम एक नंबर बताने जा रहे हैं आपको कि जिस पे फोन करके कोई भी दिक्कत हो आप अराम से हमारे पास आ जाईएगा बाकी काम हमारा है हेल्प सेंटर दा नंबर हैगा 011-6123-2182 इसको पंजाबी में मैं बोल देता हूँ जीरो बन बन तो दिल्ली का ही है कोड है 612-3-182 612-3-182 इसको नंबर है तो उसी फोन करो सामने पंजाब हेल्प सेंटर तो नजर आऊगा पंजाब बीच लिख्या हुआ है अंग्रेजी ची भी लिख्या हुआ है जिसी आओ जो तो अन्नू हेल्प चाहिए कोई तो अनू हो सकता है तो अनू यही ना पता होए कई बज़ूर्ग जान देने यह नहीं पता हुंदा जी एरलाइन केड़े काउंटर ते हैं चौंती नंबर ते हैं पहंती नंबर ते हैं तो सारा को सजीदास क्या मांच